आगामी 18 दिसंबर को सावनेर तहसील के 36 ग्राम पंचायत सरपंच और ग्राम सदस्यों हेतु मतदान होना है। ऐसे में हर पक्ष और हर प्रत्याशी प्रचार में पीछे नहीं रहना चाहता, तो वहीं हर कोई अपने जीत के प्रति आश्वस्त दिखाई पड़ रहा है। कौन जीतेगा और किसको होगी हार, यह तो 20 दिसंबर को होने वाली मतगणना से स्पष्ट हो जाएगा।
सावनेर तालुका संवाददाता ने तालुका के कुछ ग्राम पंचायतों का मुआयना कर चुनावी प्रचार और वहां की फिलहाल परिस्थिति को जानने की कोशिश की, जिस कड़ी में तालुका की विकसित और सर्व सुविधा युक्त भानेगांव ग्राम पंचायत का दौरा कर वहां के मतदाताओं से इस चुनाव पर उनके विचार जाने। भानेगांव पंचायत चुनाव को लेकर राजनीतिक माहौल गरमाने लगा है, जिसमें आज चुनाव प्रचार दरमियान कांग्रेस समर्पित पक्ष के ग्राम विकास अघाड़ी के सरपंच पद प्रत्याशी और ग्राम पंचायत सदस्य उम्मीदवार की प्रचार रैली को भारी प्रतिसाद मिल रहा है। ग्राम विकास के मामले में तालुका की अन्य ग्राम पंचायतों की तुलना में भानेगांव आईएसओ स्मार्ट सुंदर ग्राम पंचायत के रूप में जाना जाता है। गली मोहल्ले में वोट मांगने वाले प्रत्याशी सुबह से वोटरों के घरों का चक्कर लगाकर उन्हें रिझाने में लगे हैं। चुनावी माहौल बनाने के लिए प्रचारत एक दूसरे की टीका टिप्पणी की जा रही है। प्रत्याशी वोटरों से अपने पक्ष में वोट देने की अपील करते नजर आ रहे हैं। भानेगांव ग्राम पंचायत चुनाव के दौरान ग्राम विकास अघाड़ी से डॉक्टर मीनाक्षी विजय वासनिक चुनाव चिन्ह कब्बसी और परिवर्तन पैनल से शालिनी चौरे दोनों में जहां कांटे की टक्कर नजर आ रही है, लेकिन कांग्रेस के पूर्व सरपंच और ग्राम पंचायत सदस्यों द्वारा भानेगांव में किए विकास कार्यों को देखते हुए कांग्रेस समर्पित ग्राम विकास अघाड़ी से डॉक्टर मीनाक्षी वासनिक को भानेगांव की जनताओं का प्यार एवं प्रचार में प्रचंड प्रतिसाद मिलने से प्रतिद्वंदियों को जोर का झटका लगने की आशंका व्यक्त की जाती है। बताया जा रहा है कि पिछले टर्म में पूर्व सरपंच रविंद्र चिखले चुनकर आए थे, तब से भानेगांव का विकास कर भानेगांव की काया पलट कर दी। भानेगांव में आज भी कोई बियर बार शराब की दुकानें लगाने का इनकार कर हमेशा विरोध किया, जिस पर विरोधकों ने शराब की दुकानें नहीं लगा देने से मन में आए वो टीका टिप्पणी कर मतदाताओं की दिशा भूल करने लगे और कांग्रेस समर्थित डॉक्टर मीनाक्षी भी रविंद्र चिखले के विचारकों को आगे बढ़ाने हेतु पहल करेंगी, इसलिए ऐसे लोगों में खौफ निर्माण है। लेकिन मतदाता अपने क्षेत्र में विकास के साथ साथ शांति भी चाहती है। ऐसे में डॉक्टर मीनाक्षी वासनिक की जीत निश्चित मानी जा रही है। सावनेर से INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढुंडेले की ग्राउंड रिपोर्ट।